नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे मॉडल पेपर के बारे में। आपकी परीक्षाओं से संबंधित यह प्रश्न पत्र है। इस प्रश्न पत्र के माध्यम से आप परीक्षा में आने वाले उन प्रश्नों को समझ सकेंगे कि कैसे उन्हें हमें करना है, किस तरह हमें परीक्षा में प्रश्न करने चाहिए, किन किन बातों को ध्यान देना चाहिए। तो सबसे पहले इसमें निर्देश पर चलते हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ऐसा निर्देश होता है। लेखन में स्वच्छता तथा स्पष्टता का विशेष ध्यान रखें। स्वच्छ हो, स्पष्ट हो, जो बात आप कहना चाहते हैं वह स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। इसी तरह प्रश्न क्रमवार ही लिखें, अर्थात क्रम से, जैसे पहला प्रश्न आपने किया, फिर पांचवा किया, फिर चौथा किया, इस तरह से ना करें। आप क्रम से ही प्रश्नों का उत्तर दें। इसका भी असर होता है, इसका भी ध्यान दिया जाता है कि आप प्रश्न क्रम से किए हैं या नहीं। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, अग्रलिखित गद्यांश पर आधारित बहुविकल्पी प्रश्नों के उचित विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। तो यहाँ एक गद्यांश दिया जा रहा है जो आपकी पाठ्यपुस्तक से है, आपने इसको पढ़ा भी होगा। अब इस गद्यांश से प्रश्न पूछा जा रहा है। गद्यांश है, देखिए, किंतु गधे को कभी क्रोध करते नहीं सुना, न देखा। जितना चाहो गरीब को मारो, चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो, उसके चेहरे पर कभी असंतोष की छाया भी न दिखाई देगी। बैसाख में चाहे एकाध बार कुलेल कर लेता हो, पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा। अब यहाँ बात है बैसाख की, तो बैसाख जो होता है गधे के लिए उपयुक्त मौसम माना जाता है। गधे हष्ट-पुष्ट होते हैं, फलते फूलते हैं, तंदुरुस्त होते हैं, इसीलिए गधे का एक नाम बैसाख नंदन भी कहा जाता है। तो चाहे एक आध बार कुलेद कर लेता हो, पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा। उसके चेहरे पर एक विषाद स्थायी रूप से छाया रहता है। सुख दुख, हानि लाभ किसी भी दशा में उसे बदलते नहीं देखा। ऋषियों मुनियों के जितने गुण हैं वे सभी उसमें पराकाष्ठा को पहुंच गए हैं। अब पराकाष्ठा को पहुंच गए मतलब उत्तम अवस्था को पहुंच गए हैं, श्रेष्ठ अवस्था को पहुंच गए हैं। तो पर आदमी उसे बेवकूफ़ कहता है। सद्गुणों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा। कदाचित सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है। लेखक इस गद्यांश से हमें क्या समझाने का प्रयास कर रहा है, इसके माध्यम से हम समझकर प्रश्नों के उत्तर देंगे।
तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है, आदमी गधे को क्या कहता है? आदमी जो है गधे को क्या कहता है? तो यहाँ देखिए, बैसाख नंदन, बेवकूफ़, ऋषियों मुनियों के समान श्रेष्ठ, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ आदमी ही कहता है, लेकिन यहाँ जो गद्यांश में अर्थ दिया गया है वह बेवकूफ़ के लिए दिया गया है कि आदमी गधे को बेवकूफ़ कहता है, बेवकूफ़ कहता है। तो दूसरा विकल्प यहाँ आपका सही हो जाएगा। आप इस दूसरे विकल्प को सही कर सकते हैं, ये दूसरा विकल्प आपका सही है। इस तरह से अगले प्रश्न की तरफ अगर चलें तो अगला प्रश्न है, बैसाख नंदन नाम से जाना जाता है। अब बैसाख नंदन नाम से कौन जाना जाता है? तो आप सभी जानते होंगे, काजी हौस का मालिक, ऋषि मुनि, गधा, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही उत्तर आपका सही है, वह है बैसाख नंदन नाम से गधा जाना जाता है। गधे का एक पर्यायवाची शब्द है। इसी तरह से अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है, अनादर शब्द में उपसर्ग प्रयोग हुआ है। अनादर में कौन सा शब्द, कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है? अना, दर, आदर, अन। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका हो जाएगा अन उपसर्ग प्रयोग हुआ है, अन उपसर्ग। अनादर में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है? अन। उपरोक्त गद्यांश में किसके समान श्रेष्ठ गुण बताए गए हैं? उपरोक्त गद्यांश में किसके समान श्रेष्ठ गुण बताए गए हैं? अगला प्रश्न है आपका। तो हीरा मोती के समान, ऋषि मुनियों के समान, गया के समान, गधे के समान। तो यहाँ पर दिया गया है सही विकल्प आपका हो जाएगा ऋषि मुनियों के समान श्रेष्ठ गुण बताया गया है, ऋषि मुनियों के समान श्रेष्ठ गुण। तो अगला प्रश्न जो है, पराकाष्ठा शब्द का आशय है श्रेष्ठ गुणवत्ता, कार्य, संतोष, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका पहला ही होगा कि पराकाष्ठा का आशय है श्रेष्ठ गुणवत्ता। किसके समान श्रेष्ठ? अर्थात जिसकी पराकाष्ठा है उसके समान श्रेष्ठ। इसी तरह से दूसरा प्रश्न जो आपके प्रश्न पत्र का है, यह तिमाही प्रश्न पत्र मॉडल प्रश्न पत्र है। इसमें दूसरा प्रश्न जो है इस तरह से, अधोलिखित काव्यांश पर आधारित बहुविकल्पी प्रश्नों के उचित विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। हित चित की द्वैथून गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, तृष्णा छान पर घर ऊपर, कुबधि का भाडा फूटा, जोग जुगत कर संतो बांधी, निर चुचुएण पानी। कूड़ कपट काया का निक्सा, हर की गति जब जानी। आंधी पीछे जो जल बूठा, प्रेम हरि जन भीना। कहें कबीर भान के प्रकटे, उदित भया तम खीना। इस तरह से आप इन पंक्तियों को पढ़ करके प्रश्नों का उत्तर देंगे। पंक्तियों को तीन बार अवश्य पढ़ें। पढ़ने से क्या होता है कि आपको वह भाव समझ में आ जाते हैं जो प्रश्न में पूछे जाने हैं। इससे आप आसानी से उन प्रश्नों को कर पाते हैं। अब यहाँ देखिए, पंक्तियों को मैंने पढ़ लिया है। पहला प्रश्न पूछा गया है, शब्द शब्द का अर्थ है। यह पंक्तियाँ कहाँ से अवतरित है? शब्द से अवतरित हैं। तो शब्द शब्द का अर्थ क्या आपने पढ़ा है, क्लास में क्या समझा है, आपके शिक्षक ने क्या समझाया है? तो शब्द वहाँ पुस्तक में भी दिया गया है। शब्द का अर्थ होता है पद, पद। तो यहाँ आपका विकल्प एक सही हो जाएगा, शब्द का अर्थ है पद। इसी तरह से अगला प्रश्न आपके सामने होगा, उपरोक्त पंक्तियों में किसका वर्णन है? अब जो पंक्तियां आपने हित चित की दो थून गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, ये पंक्तियां जो आपने पढ़ी हैं ऊपर, उसमें किसका वर्णन, उस विषय, उस पंक्ति को कहने का क्या अर्थ हो रहा है, उस पंक्ति से क्या अर्थ निकल कर आ रहा है, किसका वर्णन उसमें किया गया है? ईश्वर की महिमा का, ज्ञान की महत्ता का, उपरोक्त दोनों का, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ आप देखें, ज्ञान की महत्ता भी बताई गई है और ईश्वर की महिमा भी बताया गया है। तो यहाँ तीसरा विकल्प आपका सही हो जा रहा है, उपरोक्त दोनों का। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, तो ज्ञान की आंधी, और ज्ञान की आंधी से अर्थात अज्ञान दूर होगा, तो दोनों की महिमा बताया गया है। इसी तरह से अगले प्रश्न की तरफ चलें तो खीना शब्द का अर्थ है क्षीण होना, कठोर होना, खो जाना, प्राप्त कर लेना। तो यहाँ पर आपका सही विकल्प हो जाएगा, एक विकल्प आपका सही हो जाएगा, क्षीण होना। अगला प्रश्न है, सूर्य के उदित होने पर क्या समाप्त हो जाता है? मोह, मोह, माया, तम, अंधकार। मोह, माया, तम, अंधकार। तो यहाँ चार विकल्प जो दिए गए हैं, इन विकल्प को आप ध्यान से देखें तो सूर्य के उदित होने पर तम अर्थात अंधकार दूर हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो यहाँ तीसरा विकल्प आपका सही हो रहा है।
इसी तरह से अगला प्रश्न है, कबीर ने इस पद में किस छंद का प्रयोग किया है? तो किस छंद का प्रयोग किया है कबीर ने? छंद दिए गए हैं, दोहा छंद, चौपाई छंद, सोरठा छंद, उपरोक्त में से कोई नहीं। जब कबीर की साखियों की बात आए तब आपका दोहा छंद सही हो जाएगा, तब तो दोहा छंद सही हो जाएगा। लेकिन जब पद की बात आए तो दोहा, सोरठा और चौपाई तीनों सही नहीं होंगे, अर्थात सवैया सही होगा, पद होगा। तो यहाँ पर चौथा विकल्प आपका सही उत्तर हो रहा है, चौथा विकल्प। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, यह पाठ से लिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 25 से 30 शब्दों में लिखिए। प्रत्येक प्रश्न का जो है अंक दो दिया गया है और दो अंक मिलेंगे जब आप प्रश्न लिखेंगे। पहला प्रश्न है, पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। इस पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। तो पंक्ति का भाव इस तरह से आप स्पष्ट कर सकेंगे। कवित्री ने इन पंक्तियों में अपने इंतजार और प्रयास का वर्णन किया है कि कब उनका मिलन परमात्मा से हो पाएगा। जिस तरह कच्चे घड़े से पानी टपक टपक कर कम हो जाता है, उसी तरह कवित्री का जीवन भी धीरे धीरे कम हो जा रहा है, कम होता जा रहा है। अगला प्रश्न जो है, कवित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ क्यों हो रहे हैं? तो कवित्री का कहना है कि सारा जीवन योग साधना में बीत जाने पर अंत समय निकट आने के बाद भी परमात्मा से उसका मेल नहीं हो पाया है। ऐसे में उसे लगने लगा है कि उसकी साधना एवं ईश्वर मिलन के लिए किया गया प्रयास विफल हो रहा है। परमात्मा से उसका मिलन नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण उसे प्रतीत हो रहा है कि उसका मिलन ईश्वर से नहीं हो रहा है और उसका प्रयास सारा व्यर्थ चला गया है। इसी तरह से तीसरा प्रश्न ग प्रश्न है, कश्मीर पर एक अनुच्छेद लिखिए। तो आपको एक अनुच्छेद लिखना है, इस तरह से अनुच्छेद लिखेंगे। कश्मीर को भारत का स्वर्ग कहा जाता है। इसके ऊंचे पहाड़ मन को मोह लेते हैं। यहाँ केसर की खेती बहुतायत में होती है। यहाँ बारह महीने ठंड रहती है। भारत ही नहीं, दुनिया भर से लोग यहाँ घूमने आते हैं। यहाँ के लोगों का मुख्य पेशा पर्यटन है। यहाँ के लोग बहुत शांत रहते हैं, लेकिन पिछले साल से यहाँ के लोगों में राजनीति का जहर फैला हुआ है। अपनी विद्वता के लिए विश्व प्रसिद्ध पंडितों को सांप्रदायिक ताकतों ने कश्मीर की घाटी से खदेड़ दिया है। वे आज भी घूम रहे हैं। इस प्रकार यह शांति धाम आज अंगारे से धधक रहा है। इस तरह से कश्मीर के बारे में एक छोटा सा अनुच्छेद आप लिख सकते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। व्याकरण खंड जो आपका तिमाही पेपर में होगा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न यहाँ होगा, जैसे स्वतंत्र शब्द से क्या आशय है, यह और किन किन नाम से जाने जाते हैं, स्वतंत्र शब्द किन किन नाम से जाने जाते हैं। स्वतंत्र शब्द ऐसे शब्द होते हैं, ऐसे शब्द होते हैं जिनका अपना अर्थ स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया जाता है, जिनका अपना अर्थ स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया जाता है। अर्थ प्रयोग करने के लिए किसी दूसरे शब्द की या किसी अन्य शब्द की जरूरत नहीं पड़ती है। शब्द और शब्दांश में अंतर कीजिए। अब यहाँ दूसरा प्रश्न आपका है, शब्द और शब्दांश में अंतर स्पष्ट करें। शब्द स्वतंत्र होते हैं, शब्दांश स्वतंत्र नहीं होते हैं। तो यह मुख्य अंतर है कि शब्दांश स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं होते हैं, जबकि शब्द स्वतंत्र रूप से वाक्य में प्रयोग होते हैं। अब उपसर्ग से दो शब्दों की रचना करें, तीसरा प्रश्न है। तो अव उपसर्ग से दो शब्दों की रचना करें, अवगुण अवनति। क्या क्या रचना करनी है? अवगुण अवनत। इस तरह से अनेकता शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग प्रत्यय और मूल शब्द को अलग अलग लिखिए। अनेकता में तो अनेकता शब्द में अनुपसर्ग होगा, एक मूल शब्द होगा और ता प्रत्यय होगा। इस तरह से इस प्रश्नोत्तरी का कालांश यहीं समाप्त करते हैं। आप इसके आधार पर अपनी तैयारी कर सकते हैं और प्रश्नों की जांच कर सकते हैं। व्याकरण से चार अंक आपको दिए जाएंगे। इसी तरह से जो वाक Chapter है इससे छः अंक आपको मिलेंगे। इसी तरह से आपको जो है साखियाँ और शब्द से पाँच अंक मिलेंगे और दो बैलों की कथा से पाँच अंक दिए जाएंगे। इस तरह से आपका तिमाही पेपर यहीं समाप्त करते हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।